रोडरेज में ड्राइवर की हत्या के विरोध में सोमवार को दिन भर मनाने की कोशिशें बेकार होने के बाद सरकार ने तेवर तीखे कर लिए हैं। Delhi सरकार ने हड़ताली ड्राइवरों पर ESMA लगा दिया है। आपको बता दें कि आवश्यक सेवाएँ जारी रखने के लिए सरकार ESMA लगाती है। ESMA लगाए जाने पर कर्मचारी हड़ताल नहीं कर सकते। ऐसा करने पर उन्हें छह महीने तक की कैद भी हो सकती है। सरकार द्वारा ESMA लगाए जाने के बाद अब अगर ड्राइवर काम पर नहीं लौटते हैं तो उनकी गिरफ्तारी की जा सकती है। पश्चिमी Delhi के मुंडका इलाके में एक युवक ने अपनी मोटरसाइकिल में बस से टक्कर लगने के बाद बस चालक अशोक की हेलमेट व आग बुझाने वाले छोटे सिलेंडर से पीट पीट कर हत्या कर दी थी। इसके विरोध में डीटीसी की बसों के चालक सोमवार को हड़ताल पर रहे, जिस कारण यात्रियों को मुश्किलों का सामना भी करना पड़ा।
देखिए, अभी कल रात में अशोक के पत्नी और उनकी बेटी से बात हुई थी सरकार की और उन्होंने कुछ मुद्दे अपने दिक्कतें रखी थी। सरकार ने फैसला किया है कि आ, उनके बेटे को नौकरी, बेटी की पढ़ाई का सारा खर्चा और उनकी पत्नी के इलाज की सारी जिम्मेदारी Delhi सरकार लेगी। परिवार के पूरी तरह से साथ है सरकार, उसके हर दुख में साथ है सरकार, लेकिन जनता को परेशान करने वालों के खिलाफ अब सख्त कार्रवाई होगी। Delhi सरकार ने ESMA कानून लागू कर दिया है Delhi के अंदर। अगर अब भी जो लोग भी जो भी कर्मचारी अपने ड्यूटी पर वापस नहीं आते हैं, क्योंकि हम परिवार की मदद करने को तैयार हैं, लेकिन Delhi की जनता को अगर कोई परेशान करेगा किसी खास मकसद से, उसको सरकार अब बर्दाश्त नहीं करेगी। जो भी अगर ड्यूटी पे नहीं लौटता है उसके खिलाफ अब सख्त कार्रवाई होगी। अगर फिर भी नहीं मानते हैं तो उन्हें नौकरी से बाहर किया जाएगा। लेकिन Delhi की जनता को सेवाएं देना सरकार की प्राथमिकता है, साथ साथ उनके परिवार का साथ देना हमारी जिम्मेदारी है।
ड्राइवर और कंडक्टर हैं वो भी हमारा ही हिस्सा है, वो भी हमारी फ्लीट का हिस्सा है, बहुत मेहनत करते हैं, काम करते हैं। और अगर वो सुरक्षित नहीं है तो कौन सुरक्षित है? दावे तो इन्होंने चुनाव से पहले बहुत बड़े बड़े किए थे, बसों में सिक्योरिटी गार्ड होंगे और लोगों की सुरक्षा होगी। अब सारा रवैया डिक्टेटरशिप तरीके से हो रहा है, किसी के बात सुनी नहीं जा रही, ना जनता की भावनाओं का कोई ख्याल रखा जा रहा है। और जिस पूरी तरह से इस समय इनका मैनेजमेंट है, एडमिनिस्ट्रेशन है, मैं नहीं समझता है बहुत दिन तक ये सरकार चलने वाली है। ये तानाशाही रवैया बिल्कुल सही नहीं है Delhi के लिए। और आ, मुझे लगता है कि उपराज्यपाल साहब को एकदम दखल देना चाहिए। ये क्या मजाक बना रखा है Delhi में? आप जेल भेज दो, आप जो मर्जी आए कर दोगे, आपकी सरकार है, इसका मतलब ये थोड़ी है। आप उनकी बात सुन के उसको जल्दी से जल्दी उस परेशानी को दूर करें, मकसद ये होता है सरकार का।
खबरों की दुनिया में आइए। हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए।
हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर। हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।